इसके लिए देखो क्या ये कैसे लिखा जाता है Roman number में। जो आई होता है वो वन को रिप्रेजेंट करता है और इसमें मैंने वन और एक ऐड कर दिया तो वो टू के लिए कर दिया, थ्री और कर दिया तो वो थ्री के लिए कर दिया, ठीक है ना। याद रखना यहाँ पे वन, ये टू, ये थ्री और फोर के लिए हम फोर डंडे, फोर स्टिक्स नहीं लगाते या फोर बार आई नहीं लिखते हैं हम लोग। इसके लिए हम लोग क्या लिखते हैं, ये आई और फिर वी, ठीक है ना। इन्हीं में रूल है, मैं आपको उसमें आगे वीडियो में दिखाऊंगा कि इनको रूल, इनके जो रूल है वो कैसे हैं। हम लोग फोर को लिखते हैं ऐसे, फाइव को वी बना देते हैं, सिक्स को वी प्लस आई, ठीक है ना। यहाँ पे we minus one होता है तो मतलब फाइव माइनस वन तो फोर होता है। यहाँ पे वी प्लस आई मतलब सिक्स, वी प्लस टू मतलब five plus two seven, five plus three eight, तो ये एट ऐसे लिखते हैं। फिर नाइन, तो ये जो एक्स होता है वो टेन को रिप्रेजेंट करता है। एक्स में से माइनस, माइनस वन कर दिया, लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं तो हम वो माइनस करते हैं नंबर को, तो टेन माइनस वन नाइन, और यहाँ पे टेन, फिर ten plus one eleven, ten plus two twelve, ten plus three thirteen, ten plus four fourteen, ठीक है। उसके अलावा ये कुछ सिंबल है जो हम लोग बार बार देखेंगे। आई के लिए वन, वी के लिए फाइव, एक्स के लिए टेन और एल सी डी एम, ठीक है। इसको याद करने का जो तरीका है वो क्या है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले मॉनिटर्स, ठीक है। अभी तो हम लोग देखते हैं एलईडी, हमारे घरों में जो लगी हुई है वो क्या है, एलईडी है, या फिर हम लोग जो कंप्यूटर यूज़ करते हैं वो एलईडी है। पहले ये एलसीडी का आता था, एलसीडी बोलते थे इनको लोग, तो उसका फुल फॉर्म, फुल फॉर्म होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले मॉनिटर्स। तो एल जो है रिप्रेजेंट करता है फिफ्टी को, सी रिप्रेजेंट करता है हंड्रेड को। इसको हम ऐसे भी याद, याद कर इसको हम ऐसे भी याद कर सकते हैं, जैसे कि हम लोग क्रिकेट मैच देखते हैं तो उसमें सी जो होता है सेंचुरी, सेंचुरी मतलब हंड्रेड होता है, ठीक है। डी से रिप्रेजेंट होता है फाइव हंड्रेड और एम से रिप्रेजेंट होता है वन थाउजेंड। तो आइए देखते हैं हम Roman number system के कुछ रूल्स। ये टोटल फाइव रूल्स है। सो नंबर वन जो रूल कहता है वो ये है, if a symbol is repeated its value is added as many times. कि अगर हम लोग किसी भी सिंबल को बार बार रिपीट करते हैं तो उसकी वैल्यू उतनी टाइम ऐड होती जाती है। जैसे कि यहाँ पे वन लिखा था, यहाँ पे ये वन लिखा था तो वन एक बार लिखा तो वो वन हो गया, ये दो बार लिख दिया तो ये दो हो गया, और ये तीन बार लिख दिया तो ये थ्री हो गया। लेकिन यहाँ पे ये रिपीट नहीं होगा, यहाँ फोर टाइम्स में वन वन नहीं कर सकता, ये रूल में नहीं आता। ये हम लोग मैक्सिमम केवल थ्री टाइम्स ही लिख सकते हैं, ये रूल में आएगा अभी जाओ।
देखो यहाँ पे मैंने लिख दिया टू, ये दो बार एक्स लिख दिया तो ट्वेंटी और तीन बार एक्स लिख दिया तो थर्टी। अब मुझे फोर्टी लिखना हो तो क्या करना पड़ेगा मुझे, so a symbol is not repeated more than three times. ठीक है, कोई भी सिंबल को हम लोग थ्री टाइम्स रिपीट नहीं, थ्री टाइम्स से ज़्यादा रिपीट नहीं कर सकते। सो फोर्टी लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्सएल। एक्सएल में क्या होगा, एल रिप्रेजेंट करता है फिफ्टी को और एक्स रिप्रेजेंट करता है किसको, टेन को। तो फिफ्टी माइनस टेन कितना होता है, forty. But the symbol V, L and D are never repeated. और इसके अलावा क्या होता है, जो वी होता है, जो एल होता है, वो डी होता है, ये कभी भी रिपीट नहीं होता है। जैसे ये एक्स रिपीट हो गया, ये आई रिपीट हो गया, ठीक है, और एम भी रिपीट हो जाता है। जैसे मैंने यहाँ पे आपको डेट लिख के दिखाई थी, ये देखो डेट में मैंने एम एम रिपीट किया था, उस हिसाब से जो ये होता है हमारा वी एल डी, ये कभी भी रिपीट नहीं होता। उसके बाद थर्ड जो है rule, if a symbol of smaller value is written to the right of a symbol of a greater value, its value get added to the greater symbol. कि अगर मैं किसी भी सिंबल के राइट साइड में अगर मैं ये, ये वैल्यू लिखता हूँ, ये सिंबल बनाता हूँ, तो वो ऐड करता जाता रहता है इसको, ठीक है। मतलब कि कहना ये कि ये जैसे वी है, वी के मैंने इधर वन लिख दिया तो क्या होगा, ये ऐड हो जाएगा। एक्स के इधर मैंने टू टाइम्स ये आई लिख दिया तो ये ऐड हो जाएगा। एल के साथ में एक्स और वी लिख दिया तो मैंने ये आगे ऐड हो जाएगा। लेकिन राइट साइड में लिखने से ऐड होता है और लेफ्ट साइड लिखने से सब्ट्रैक्ट होता है। जो हमारा अगला रूल है वो ये कहता है, if a symbol of smaller value is written to the left of a symbol of a greater value, its value is subtracted from the value of greater symbol. जैसे ये फोर लिखना था मुझे, तो वी के आगे मैंने आई लगा दिया तो वी माइनस वन मतलब फाइव माइनस वन फोर हो गया। ऐसे ही एक्स एल लिख दिया तो L minus ten, fifty minus ten forty हो गया। ऐसे ही आई और एक्स लिख दिया तो एक्स में से वन जाएँगे, मतलब टेन में से वन जाएँगे तो कितना आएगा, नाइन आएगा। ऐसे ही एक्स सी लिख दिया तो हंड्रेड में से टेन माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, नाइन्टी आ जाएगा। उसका फिफ्थ रूल जो कि लास्ट रूल है वो ये कहता है, the symbol V, L and D are never written to the left of a symbol of a greater value, that is V, L and D are never subtracted. कहने का मतलब ये है कि वी, एल और डी ये कभी भी सब्ट्रैक्ट नहीं होते हैं, ये तीनों कभी भी सब्ट्रैक्ट नहीं होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिया है एल और सी, ठीक है, तो मतलब एल को मैं सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकता सी में से, वो गलत हो जाएगा, ये गलत है। देखो ये चीज़, ये तरीका गलत है, हाँ, लेकिन मैं इसको प्लस करा सकता हूँ। सी एल लिख के मैं हंड्रेड प्लस फिफ्टी करके वन फिफ्टी कर सकता हूँ। इसके अलावा the symbol I can be subtracted from V and X only. जो ये आई होता है ये केवल वी और एक्स इन्हीं से सब्ट्रैक्ट हो सकता है। तो देखो हमने जब Roman number लिखे थे इसमें देखो सब्ट्रैक्ट करने की बात करें तो देखो ये आई जो है वो वी से ही सब्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, और यही आई जो है वो एक्स से ही सब्ट्रैक्ट हो रहा है। नेक्स्ट है the symbol X can be subtracted from L C M, ठीक है, मैंने एल एम एन सी लिखा हुआ है, आप उसको एल सी एम करके भी याद कर सकते हो, इजी रहेगा याद करना कि हम लोग एक्स को जो है वो एल सी एम से ही सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। चलो देखिए कुछ एग्जाम्पल। यहाँ पे मैंने एक्स लिखा तो टेन को रिप्रेजेंट करता है, टू टाइम्स एक्स ट्वेंटी को और थ्री टाइम्स एक्स थर्टी को करता है, ठीक है। फोर्टी लिखना हो तो फिफ्टी माइनस टेन फोर्टी, ये एल रिप्रेजेंट करता है फिफ्टी को, एक्स एल किया तो सिक्सटी, एक्स को टू टाइम्स एक्स लिख दिया तो, सॉरी एक्स एल को एल के साथ में टू टाइम एक्स लिख दिया तो सेवेंटी, और ऐसे थ्री टाइम मैंने एक्स लिख दिया तो वो एटी बन जाता है। मुझे हंड्रेड लिखना है तो मैं माइनस कर दूंगा टेन, हंड्रेड में से टेन माइनस किया तो नाइन्टी, और हंड्रेड में मैंने टेन प्लस किया तो वन हंड्रेड टेन, ऐसे ही वन ट्वेंटी, वन थर्टी। अब मुझे वन फोर्टी लिखना है तो क्या करूँगा, हंड्रेड, और ये, ये रिप्रेजेंट किसको करता है, फोर्टी को करता है। हमने अभी देखा था ना एक्सएल किसको रिप्रेजेंट करता है, फोर्टी को, तो ये वन फोर्टी हो गया। ऐसे ही सी एल लिखूंगा तो one fifty, D L, D L, D का मतलब होता है फाइव हंड्रेड, उसमें एल ऐड किया तो यानी फिफ्टी ऐड किया तो five fifty, D L I it means five fifty one. अब अगर मुझे फाइव फोर्टी नाइन लिखना हो तो कैसे लिखूंगा मैं, फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड, ये फोर्टी को रिप्रेजेंट करता है और ये नाइन को रिप्रेजेंट करता है, तो फाइव फोर्टी नाइन। अब आप लोग होमवर्क में है ना, ये जो नंबर्स मैंने लिखे हैं यहाँ पे, इनको आप मुझे, अ, शाम पाँच बजे तक, उससे पहले पहले ही मुझे ये हिंदी में और रोमन लेटर में दोनों में करके भेज देना, मैं आपको उसकी पीडीएफ भी सेंड कर देता हूँ। Thank you.